नमस्कार दोस्त, मैं सुखदेव शिवम मित्रा यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। देखिए, जब आप zomato कंपनी में डिलीवरी बॉय बनते हो या फिर पहले से ही आप मान लो ज्वाइन किए हो, तो गाइस एक समस्या आप लोगों को आ जाती है, ठीक है। एक वर्ड होता है Cash Limit, ठीक है। Cash Limit एक शब्द होता है जो कि आपको, अगर आप zomato delivery boy बनते हो तो ये वर्ड आपको परेशान करता है। पहली बात तो ये स्टार्टिंग में आपको जल्दी से समझ में ही नहीं आएगा कि भाई Cash Limit आखिर में है क्या, इसका काम क्या होता है कंपनी में, ये क्या बेसिकली ये क्या भला है, आपको पहले समझ में ही नहीं आएगा। उसके बाद में जब धीरे धीरे आपको समझ में आएगा तो आपको लगेगा कि अच्छा यार, इतनी आसान सी तो ये चीज़ थी, अगर हमें पहले कोई बता देता तो हमें समझ में आ जाती। तो zomato cash limit क्या है, कैसे काम करता है, आपको कितनी Cash Limit मिलती है और Cash Limit का इंटरफेस क्या होता है, बेसिकली कैसे शो करता है, तो वो सारी डिटेल आज की इस वीडियो में मैं आपको दे दूंगा। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर से देखिएगा। वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना, वीडियो को नीचे कमेंट करके बताना कि आपको डिलीवरी जॉब से रिलेटेड क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं। मित्रा यूट्यूब चैनल पर बहुत सारी डिलीवरी जॉब से रिलेटेड वीडियोस अपलोड हैं, तो आप जा करके देख सकते हो। आगे और भी फ्यूचर में वीडियोस अपलोड होंगी, ठीक है, तो उसके लिए आप नीचे लाल कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट करके मित्रा यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। देखिए, अगर आप पाँच या दस मिनट के अंदर कोई भी डिलीवरी जॉब पाना चाहते हो बिना एक भी रुपया फालतू का खर्च किए, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको मित्रा व्हाट्सएप चैट ग्रुप का लिंक दे दूंगा, उस पर जा करके आप अभी बाद में वीडियो खत्म हो उसके बाद में चले जाना, जा करके नॉर्मल सी डिटेल आप डालोगे, पाँच या दस मिनट के अंदर आपको जो है कि जॉब मिल जाएगी। नॉर्मल सा प्रोसेस होता है, बिना एक भी रुपया फालतू का खर्च किए। जा करके एक बार आप जो है कि चेकआउट जरूर से करिएगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा आपको। अब मैं Cash Limit को थोड़ा सा समझाऊं आपको, उससे पहले मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाना चाहूँगा, ठीक है। इधर बगल में मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखाऊं, जब आपकी zomato आईडी बनती है तो इस तरीके का स्क्रीनशॉट Cash Limit वाला आपके सामने शो होता है। इसमें आपको दिख रहा है पॉकेट बैलेंस, ठीक है, एक पॉकेट बैलेंस का ऑप्शन दिख रहा है, फिर विड्रॉल अमाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, नीचे डिपॉजिट और विड्रॉल का ऑप्शन आ रहा है, उसके बाद में कैश इन हैंड के आगे पंद्रह सौ रुपये लिखा हुआ है, फिर नीचे कुछ डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। ये चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा, स्क्रीनशॉट को अभी मैं आपको समझाऊंगा, उससे पहले मैं बताऊं Cash Limit होता क्या है। देखिए दोस्त, होता क्या है कि कस्टमर जो होता है, जो zomato कंपनी से फूड ऑर्डर करते हैं, ठीक है, ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं जो लोग, वो लोग दो तरीके से ऑर्डर करते हैं। सबसे पहला ऑनलाइन पेमेंट करेंगे या तो कैश ऑन डिलीवरी रखेंगे। ज़्यादातर कस्टमर कैश ऑन डिलीवरी रखते हैं। कैश ऑन डिलीवरी का मतलब जब आप खाना लेकर के कस्टमर के घर जाओगे तो कस्टमर आपके हाथ में ही पैसा देगा, ठीक है। आप एक राइडर हो, मान लेते हैं कि पाँच सौ रुपये का खाना है, ठीक है, कस्टमर तक आप खाना ले गए तो वो कस्टमर पाँच सौ रुपये आपके हाथ में देगा। तो कंपनी का पाँच सौ रुपये, कंपनी का फाइव हंड्रेड रुपीज़ अभी आपके हाथ में है। इसका मतलब कंपनी का पैसा आपके हाथ में है जो कस्टमर ने आपको दिया है।
तो जो कैश होता है वो कंपनी का आपने रखा हुआ है, तो इसी को कैश बोला जाता है और इसकी जो लिमिट होती है उसको Cash Limit बोला जाता है। तो स्क्रीनशॉट में जो आप कैश इन हैंड देख रहे हो पंद्रह सौ रुपये, तो ये जो पंद्रह सौ रुपये है ये Cash Limit है, मतलब कैश इन हैंड मतलब कंपनी का पैसा आपके हाथ में। अभी पाँच सौ रुपये है, मान लेते हैं थोड़ी देर बाद और एक ऑर्डर आ गया, हज़ार रुपये हो गया, नहीं पंद्रह सौ रुपये हो गया, इसका मतलब कि पंद्रह सौ रुपये कंपनी का पंद्रह सौ रुपये आपके हाथ में है, तो वही कैश इन हैंड हो गया। और Cash Limit पंद्रह सौ रुपये, इसका मतलब कि आपकी जो लिमिट है वो पंद्रह सौ रुपये, आप पंद्रह सौ रुपये से ज़्यादा कंपनी का पैसा अपने हाथ में नहीं रख सकते हो। Cash Limit का मतलब यही होता है कि पंद्रह सौ रुपये से ज़्यादा आप कंपनी का पैसा अपने हाथ में नहीं रख सकते हो। अब नहीं रख सकते हो तो भाई करोगे क्या? मान लेते हैं कि पंद्रह सौ रुपये आपकी Cash Limit फुल हो गई, तो फिर यहीं पर ऑप्शन आता है पॉकेट बैलेंस का मतलब है कि इतना पैसा आपके हाथ में आ चुका है और अब आपको जो पैसा आपके हाथ में आया है वो कंपनी को पेमेंट करना होगा, उसके बाद में ही अब आपको ऑर्डर आएगा, वरना नहीं आएगा। तो सिंपल सा अपने अकाउंट से कंपनी के अकाउंट में आप जो भी आपके हाथ में पैसा है उसको आप पेमेंट कर दो, आगे आपका ऑर्डर आएगा। तो I think मैंने अच्छे से समझाने का ट्राई किया, आपको समझ में आ गया होगा। और कोई प्रॉब्लम हो, कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट कर देना। हम अगले किसी वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।